और इसके बाद क्या होता है कि गवर्नर जो है मैं स्टीफन्स और इवांस पर काफ़ी गुस्सा होता है और कहा जाता है कि उसके लिए एंबुलेंस बुलाई जाए, ये किया जाए। और जब एंबुलेंस आती है, बुलाया जाता है, अस्पताल पहुँचाने में वो सफल हो गए होंगे, ये सारी चीज़ें ऐसी सोची जाती हैं। लेकिन जब इंक्वायरी की जाती है और ये पता किया जाता है कि मैकलीरी कैसा होगा, ठीक होगा या नहीं होगा, ऐसी सारी चीज़ें जब करने की कोशिश की जाती है तो ये बड़ी स्ट्रेंज बात निकल के सामने आती है कि जो मैकलीरी जिसके लिए एंबुलेंस बुलाई गई थी, ठीक है, वो तो हॉस्पिटल में पहुँचा ही नहीं था। वो तो एंबुलेंस वाले बोलते हैं कि हम वहाँ गए थे, लेकिन वो बंदा ऐसे गायब हो गया गायब हो गया था कहीं से। और जब पूरी पूरी जो है छानबीन की जाती है तो पंद्रह मिनटों बाद जो पादरी था, ठीक है, जो प्रीस्ट था मैकलीरी, जो सही एग्जामिनेशन बोर्ड की तरफ से जो सही बंदा आया था, वो तो बार्डवे स्ट्रीट वाले घर के घर था जो वहाँ एक टीचिंग रूम में मिल गया था उन्हें। वो पूरी बुरी तरह से रस्सियों के साथ बांधा हुआ था, उसके मुँह में कपड़ा ठूंसा हुआ था और वो बयान देता है कि मैं तो एट फिफ्टीन से ही यहाँ से बंधा हुआ हूँ। पूरी दोपहर उससे पूरी पूछताछ चलती है कि तुम उस बंदे के साथ मिक्स हुए होंगे या कुछ भी, तो वो बताता है कि नहीं, मेरे तो खुद का ही किडनैप हो गया था। तो ये सारी चीज़ें जब चेकिंग की जाती है तो ये देखा जाता है कि वो बंदा कौन था जो इवांस था। तो अब ये देखो ट्विस्ट है कि अगर मैकलीरी वो भी नहीं है जो जेल में छूट गया था, ठीक है, जो एग्ज़ाम लेने आया था, तो फिर वो बंदा कौन था जिसे स्टीफन्स छोड़ के आया था मैकलीरी के रूप में, और फिर वो बंदा कौन था जो कि साथ में इवांस के भेस में वहाँ बैठा था, जिन्हें जिन जिसे वो ये समझ रहे थे कि जो मैकलीरी है वो वाउंडेड हो गया है due to because of the attack of the Evans. तो ये सारी छानबीन जब चलती है तो ये बात सामने निकल के आती है कि भाई वो बंदा इवांस नहीं था जिसे स्टीफन गेट पे छोड़ के आया था। इवन इवांस वो था जो एक वाउंडेड पर्सन के रूप में अंदर जेल में ही रह गया था, जिसे उन्होंने खुद गवर्नर ने एंबुलेंस वगैरह बुला के उसके लिए जो अरेंजमेंट्स थे वो किए थे। लेकिन जब पूरी जो गवर्नर है वो भी एक काफ़ी शार्प पर्सन है, जो सारे डाटाज मैच किए जाते हैं, जैसे कि एक सीरियल नंबर आता है थ्री थर्टीन आता है, centre number two seventy one आता है। तो ये सारी चीज़ें जब छः जो ये डिजिट हैं उन्हें मिला के देखा जाता है कि ये किस चीज़ का जो है लोकेशन बनती है, तो वो ऑक्सफोर्ड शायर का जो ऑर्डिनेंस जो होता है, सर्वे वगैरह किया जाता है तो पता चलता है कि यहाँ तक चिपिंग नॉर्टन के बीच में जो एक होटल बना हुआ है, वहाँ पे उसका एड्रेस बनता है। ये कोड वर्ड रखा जाता है उनकी तरफ से। तो वहाँ पे गवर्नर पहुँचता है, रिसेप्शनिस्ट से मिलता है तो उस रूम में जाके जब गवर्नर मैं इवांस से मिलता है तो वो कहता है कि तुम भागने की कोशिश मत करना, तुम पकड़े गए हो, ऐसी सारी चीज़ें। तो लेकिन फिर वो कहता है कि चलो अब हम जाने ही वाले हैं जहाँ से, तो तुमसे मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि तुम्हें अपना आ, सर पे आ, इतना उधेड़ इतना जो खून तूने अपने ब्लड अपने सर पे गिराया था हेड पे, वो तुम्हें कहाँ से मिला? तो उसने कहा it's not a big deal कि ये तो हमें जो है एक कसाई खाना जो होता है, ठीक है, बच्चा शॉप, उससे आसानी से मिल गया था। और लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम वो कहता है कि इस चीज़ में नहीं आई कि ब्लड कहाँ से मिला, ब्लड के थक्के जमाने के लिए कि जब आपसे अं-, के अंदर से खून निकल रहा होता है तो नेचुरली वो कुछ टाइम बाद जो होता है रुकना बंद हो जाता है और उसके थक्के जम जाते हैं, ठीक है। ये ज़माने में मुश्किल आई थी, तो इसके लिए उस वो कहता है कि हमने ट्राइसोसोडियम साइट्रेट के जो यूज़ है हमें वो मिलाना पड़ा था। तो गवर्नर को कहता है कि do you not know about it sir. ऐसी चीज़ें जो हैं की जाती हैं और गवर्नर को ऐसे लगता है कि वी आर वेरी सक्सेसफुल कि हम ने उसे पकड़ लिया है, चाहे उसने जितनी मर्जी शार्प माइंड लगाया हो भागने के लिए। तो आगे क्या होता है, फिर वो कहता है गवर्नर।